बिहार में होने वाले नगर निकाय चुनाव को लेकर पटना हाईकोर्ट ने कल एक बड़ा फैसला सुनाया था। कोर्ट ने पिछड़ी और अति पिछड़ी जातियों के लिए आरक्षित सीटों पर चुनाव कराने से पाबंदी लगा दी थी। हाई कोर्ट के फैसले के बाद अब 10 और 20 अक्टूबर 2022 को इन सीटों पर वोटिंग नहीं होगी। आपको बता दें कि नगरपालिका चुनाव में बगैर ट्रिपल टेस्ट के पिछड़ा वर्ग को आरक्षण दिया गया था। इसे चुनौती देते हुए सुनील कुमार ने सुप्रीम कोर्ट में रिट याचिका दायर की थी। सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर हाई कोर्ट में इस मामले की सुनवाई चल रही थी। गुरुवार को इस मामले पर आखिरी सुनवाई हुई थी और मंगलवार को इस पर फैसला सुनाया गया। जब हमारे संवाददाता ने याचिकाकर्ता से इस बारे में जानना चाहा तो जरा सुनिए उन्होंने क्या कुछ कहा है।
आपने याचिका दायर की, वजह क्या आन पड़ी आपको याचिका दायर करने की?
ये हमने उस समय 2022 जनवरी में ही हम बिहार सरकार के माननीय तत्कालीन जो नगर विकास मंत्री थे तारकिशोर जी, उनको भी लेटर हमने भे, हम लोग ने भेजा। कोई उस पर कार्रवाई नहीं हुआ कि जब सुप्रीम कोर्ट 2010 में कृष्ण गवली, रमेश बाग के ऑर्डर में कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बन चुका है, उसमें पिछड़ा वर्ग ओबीसी है। आप यहाँ ओबीसी एनेक्चर वन और एनेक्चर टू करके उसको डिवाइड कर दिए हैं, इसलिए टोटल को आरक्षण मिलना चाहिए, जिसमें ज़्यादा भी है और कोयरी भी है और कुर्मी भी आते हैं। उनका जहाँ जहाँ और हर एक का, ये नहीं है कि सभी जगह, हर एक के लिए अलग अलग, हर एक नगर निकाय के लिए अलग अलग आयोग बनाना है, ये उसमें कॉन्स्टिट्यूशनल है। तो इस, ये काम नहीं हुआ और तत्कालीन जो उस समय मंत्री थे, नगर विकास मंत्री, इस पर कोई नोटिस नहीं लिया। छः महीना तक टाले, छः महीना के बाद चुनाव होगा, समय पर होगा, कभी समय पर नहीं होगा। ये सबसे बड़ा ये धोखा दे रहे थे कि चुनाव जीतने के बाद भी महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश में ऐसा मामला हुआ है, रोका गया है। ये तो संजोग मानिए माननीय न्यायालय का कि समय से पहले ही डिसीजन इन्होंने जो अति पिछड़ा के साथ जो प्रॉब्लम हो रहा था उसको दूर किया, और नहीं तो क्या होता कि चुनाव के बाद भी या चुनाव के एन वक्त पर एक दिन पहले भी ये डिसीजन माननीय सर्वोच्च न्यायालय को करते हैं, क्योंकि वहाँ भी रेट था।
लेकिन अब आपको लग नहीं रहा है कि अब सरकार सुप्रीम कोर्ट भी जाएगी?
नहीं, सुप्रीम कोर्ट क्या सीधा सीधा सरकार के हाथ में है। सरकार जो है ओबीसी के पक्षधर है तो सबको ओबीसी में ले लें, तो सीधा सीधा जो सुप्रीम कोर्ट का गाइडलाइन है सरकार उसके अनुसार चले। इनको गुमराह किया तत्कालीन जो उस समय थे ये नगर विकास मंत्री इन्होंने तत्कालीन गुमराह किया। हम लोगों ने लेटर नगर तारकिशोर प्रसाद थे, हम लोग तो गए थे नगर विकास, उस समय भी नहीं माने।
कौन थे नगर विकास मंत्री? तारकिशोर प्रसाद थे।
उसके बाद भी हम लोग दोबारा फिर माननीय मुख्यमंत्री को लेटर दिए। ये एक एक और प्रायोजित कार्यक्रम चला रहे थे कि पार्षद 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 बने, उसमें भी हम लोग माननीय मुख्यमंत्री के पास गए। तुरंत माननीय मुख्यमंत्री ने उस पर निर्णय लिया कि जब पूरे बिहार में चुनाव जब रुका हुआ है कहीं डेढ़ साल दो साल से, तो हमको उस सिरे से चलना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। और इसका कारण यही हुआ कि कल परिणाम देखिए, सर्वोच्च न्यायालय से तो कोई बड़ा चीज़ है नहीं।
अभी Upendra Kushwaha ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, ललन सिंह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया। उन्होंने कहा कि सरकार ने पहले ही सब नियम कानून बना दिए हैं, उसके बावजूद भी जानबूझकर BJP जो है आरक्षण विरोधी है। उन्होंने ये भी कहा कि जो याचिका करता है उनके बारे में पता कर लीजिए। क्या आप BJP पार्टी से भी बिलोंग करते हैं?
देखिए, यहाँ ये ये पॉलिटिकल मामला नहीं है, यहाँ मामला है टेक्निकल। यहाँ सीधा सीधी आरक्षण देने का मामला है, ओबीसी का आरक्षण देना है हर एक निकाय में। मान लीजिए कि पटना नगर निगम में किसी जाति विशेष का वर्चस्व अधिक है, कोई भी जाति, और उसको वहाँ आरक्षण नहीं मिल रहा है। कोई मुजफ्फरपुर को अलग एक किसी और जाति का है, वहाँ कमज़ोर है, राजनीतिक रूप से कमज़ोर है, तो वहाँ उठना चाहिए। मान लीजिए गया, वहाँ अगर उसकी आबादी है, ये तो सीधा सीधी यही लोग का सरकार का ही है कि जिसकी जितनी हिस्सेदारी उतनी उसकी भागीदारी।
नहीं नहीं, मेरा सवाल ये था कि आप किसी पार्टी से भी बिलोंग करते हैं?
नहीं नहीं, पार्टी का मामला नहीं है और किसी पार्टी से नहीं है और पार्टी का मामला नहीं है, ये मामला है न्याय का। ये मामला है जो अति पिछड़ा के साथ जो होना चाहिए 2010 से। ये पिछली सरकार तो दोनों एक ही सरकार में थे, तो माननीय जो तत्कालीन जो नगर विकास मंत्री थे, जब हम लोगों ने लेटर दिया और मेरा याचिका ये चुनाव से पहले था, ये चुनाव से
आपका कहना है सभी को आरक्षण मिलना चाहिए।
बिल्कुल जो सुप्रीम कोर्ट का गाइडलाइन है उसके अनुसार आरक्षण मिलना चाहिए।
एक सवाल ये भी है कि जिस तरीके से तैयारी चल रही थी नगर निगम चुनाव की, निकाय चुनाव की, आपको नहीं लगता कि जो प्रत्याशी थे वो लोग काफ़ी परेशान हुए, उनका भी काफ़ी पैसा बर्बाद हो गया?
बिल्कुल सही, ये निर्णय राज्य निर्वाचन आयोग को पहले ले लेना चाहिए था। और हम मेन मेन ध्येय यही था हम लोग का कि चुनाव से पहले जाए, चुनाव से पहले रिट किए हम लोग। उस समय अगर सुधार हो जाता तो ये आधा प्रॉब्लम नहीं होता, आधा तो परेशानी हुआ ही, इसके बाद और आधा परेशानी बढ़ने वाला था, उससे तो ज़रूर रुके हैं, ये मामला है।
अब सरकार सुप्रीम कोर्ट जाने की तैयारी कर रही है।
बिल्कुल कोई भी जा सकता है सुप्रीम कोर्ट, लेकिन तो सीधा तो है कि आरक्षण के आप हकदार है, आरक्षण देना है आपको, सबको शामिल कीजिए जो सुप्रीम कोर्ट कहता है। सुप्रीम कोर्ट कहता है कि हम आरक्षण OBC not annexure one not annexure ABC, तो आप सबको आरक्षण दीजिए।
और पचास परसेंट से कम देना है।
वार्ड वा, वार्ड नंबर दस में आप पार्षद थे, फिर आपकी पत्नी बनी, कहीं वही तो वजह नहीं है कि मतलब मेरी जगह मेरी पत्नी को उतारना पड़ा?
लेकिन ले, जी हाँ बिल्कुल।
अगर इस तरीके का सरकार नियम नहीं लाती तो मैं खुद वार्ड पार्षद बन सकता।
नहीं नहीं, महिला और एससी के आरक्षण में तो कहीं मामले नहीं है। आज ये बताइए आप भी, फिफ्टी परसेंट आरक्षण देना है। आज ये बताइए कि महिला का पटना का दोनों सीट रिजर्व हो गया।
रिजर्व हो गया
अब पहले जो था तो क्या परसेंटेज बढ़ा कि नहीं बढ़ा?
बड़ा।
फिफ्टी वन परसेंट तो पटना में ऑलरेडी हो चुका है। तो ये चुनाव वैध कैसे हो सकता है?
आपको बता दें कि बिहार में नगर निकाय चुनाव में आरक्षण को लेकर पटना हाईकोर्ट के फैसले के बाद जेडीयू BJP में वार पलटवार का दौर शुरू हो चुका है। आज जेडीयू संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष Upendra Kushwaha ने प्रेस को संबोधित करते हुए BJP पर जमकर निशाना साधा है और याचिकाकर्ता पर भी कई सवाल खड़े किए हैं।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी का दो चेहरा है। एक चेहरा जिसकी चर्चा राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने की, आरक्षण विरोधी चेहरा, जिसको अंदर छुपाए रहते हैं और बाहर लोगों के बीच दूसरा चेहरा लाते हैं और कोशिश करते हैं कि लोग उनके बाहर वाले चेहरे पर भरोसा कर लें। जोर जोर से बोलते हैं कि आरक्षण के हम समर्थक हैं। अभी जो कुछ भी परिस्थिति बनी, चुनाव की प्रक्रिया चल रही थी, कुछ ही दिनों के बाद मतदान होना था। जिस कारण से यह मामला उलझा, उसके कारणों में जरा जाइए। जो पेटिशनर है इस केस का, जरा आप लोग अपने स्रोत से भी पता कीजिएगा कि कौन पेटिशनर है, किसके पिटीशन के कारण कोर्ट ने इस तरह का निर्णय दिया। आपको पता चल जाएगा कि भारतीय जनता पार्टी का क्या लिंक है उससे। आज रुका है रिजर्वेशन, इसके लिए सबसे ज़्यादा सेलिब्रेट कौन कर रहा है? आप BJP नेताओं के घर में व्यक्तिगत रूप से जाइए तो पता चल जाएगा कि आज कौन सेलिब्रेट कर रहा है इस बात को लेकर। हिटलर जिस तरह से कहता था कि किसी एक झूठ को सौ बार बोलो तो सच दिखेगा, इसी थ्योरी पर BJP के लोग चलते हैं। बार बार किसी बात को, झूठ को भी इतनी बार बोलो कि लोग सच समझने लगे, लेकिन मुगालते में हैं लोग, बिहार के लोग और देश के लोग, अब उनके झूठ में नहीं आने वाले हैं।
बहरहाल ये तो वक्त ही बताएगा कि आगे इस मामले में क्या कुछ होता है और ये मामला अब कौन सा रुख इख्तियार करता है। पटना से सुजीत गुप्ता की रिपोर्ट, Bihar Tak.